इस बीच अमेरिका से भारत को सप्लाई होने वाले कच्चे तेल में जोरदार उछाल देखा जा रहा है। रिपोर्ट्स की माने तो नवंबर के दौरान अमेरिका से भारत को रोजाना साढ़े चार लाख बैरल कच्चा तेल सप्लाई हुआ है, जो फरवरी के बाद सबसे ज़्यादा मासिक सप्लाई है। इससे पहले अक्टूबर में रोजाना दो दशमलव तीन लाख बैरल सप्लाई हुआ था कच्चा तेल। सर, अमेरिका से क्यों भारत तेल खरीदने लगा? अभी तो रूस से था, ये तो परस्पर विरोधी है, ये क्या नया समीकरण बैठ रहा है?
ये बड़ी दिलचस्प जद्दोजहद है एशिया के तेल बाजार में रूस और अमेरिका के बीच में, और ये उसके पैरेलल चल रही है। जब हम चर्चा करते हैं प्रतिबंधों की, जब हमारे सामने दिखता है रूस के तेल के ऊपर अधिकतम बिक्री की सीमा की, उस बीच में अमेरिका अपनी तेल उद्योग के लिए दुनिया के बाजारों बाजारों को तलाश रहा है। हमें ध्यान हाँ, हमें ध्यान रखना होगा कि अभी तक अमेरिका तेल का निर्यातक नहीं था। अभी हाल में दो वर्षों पहले ही अमेरिका ने तेल का निर्यात करना शुरू किया और अमेरिका का अधिकांश तेल निर्यात अमेरिकी सब कॉन्टिनेंट में, लैटिन अमेरिका और कनाडा तक सीमित है। कुछ तेल इस युद्ध के बाद अब यूरोप की तरफ आना शुरू हुआ है।
शुरू हुआ।
आमतौर पर गैस का बड़ा निर्यात यूरोप से होता है, पर भारत और चीन ये दो ऐसे बाजार हैं जिन बाजार के लिए रूस और अमेरिका दोनों अपना तेल बेचने की कोशिश कर रहे हैं। मैं आंकड़े चेक कर रहा था कि जनवरी से दिसंबर 2021 के बीच भारत ने रूस की तुलना में में अमेरिका से ज़्यादा तेल आयात किया था। आंकड़े बताते हैं करीब करीब बीस दशमलव सात मिलियन टन के आसपास, बीस दशमलव सात सात मिलियन डॉलर के आसपास का तेल आयात किया था। जनवरी से अक्टूबर के बीच बिल्कुल उल्टा हो गया। जनवरी से अक्टूबर के बीच में रूस का आयात दोगुना हो गया और अमेरिका से आने वाला आयात कम हो गया। अब फरवरी और से लेकर नवंबर के आंकड़े देखें तो पहली बार अक्टूबर के बाद नवंबर में रूस से आने वाला जो तेल तेल का का आयात है वो बढ़ा है। अमेरिका से आने वाले तेल का आयात बढ़ा है, हालांकि रूस का हिस्सा भी उस आयात में बढ़ा है। ऐसा हो क्यों रहा है? होने में दो बड़ी दिलचस्प चीज़ें। एक महत्वपूर्ण बात तो ये कि हाँ, ब्रेंट और डब्ल्यू टी I के बीच में प्राइस का हमेशा एक डिफरेंस होता है और उस प्राइस के डिफरेंस के कारण जब भी ये डिफरेंस करीब करीब चार या पाँच डॉलर पर बैरल से ऊपर जाता है तो भारत के आयातकों को अमेरिका का तेल भी तेल ब्रेंट से सस्ता पड़ने लगता है। ब्रेंट और डब्ल्यू टी I दोनों एक ही ग्रेड के क्रूड हैं, लो सल्फर ग्रेड के क्रूड हैं, यानी भारत की रिफाइनरीज ब्रेंट और डब्ल्यू टी I दोनों को एक ही क्षमता के आधार पर रिफाइन कर सकती हैं। रूस का तेल हाई सल्फर ग्रेड क्रूड है, उसकी रिफाइनिंग के लिए ज़्यादा निवेश करना पड़ता है। तो अगर आप ब्रेंट और और डब्ल्यू टी I की कीमतों के अंतर के चार्ट को पिछले एक साल में देखें और उसकी रोशनी में भारत में अमेरिका से कच्चे तेल के आयात को देखें तो आपको एक तेज उतार चढ़ाव दिखाई देगा। तो जैसे ही ये अंतर बड़ा होता है और ब्रेंट महंगा होता है और डब्ल्यू टी I सस्ता पड़ता है, भारत के आयातक वहाँ से तेल आयात करते हैं और जैसे ही ये कम होता है वैसे ही रूस से तेल आयात बढ़ जाता है। लेकिन अमेरिका भारत के तेल बाजार में नया दखल और नया खिलाड़ी है और अमेरिका दुनिया के तेल बाजार में रूस का तेल धीमे धीमे बंद होने के बाद अपने तेल की बिक्री और आपूर्ति बढ़ाने का क्या प्रयास कर रहा है, क्योंकि अमेरिका की जो ऑयल कंपनीज हैं उनके रिकॉर्ड मुनाफे इस बार इस बात की की का संकेत भी देते हैं और अमेरिका की कंपनियों ने, तेल कंपनियों ने पिछले साल रिकॉर्ड कच्चे तेल का निर्यात भी किया है।